नमस्कार, Archana ka Krishan gungan चैनल पर आपका स्वागत है। नवरात्रि के सातवें दिन आदि शक्ति देवी दुर्गा के सातवें रूप मां कालरात्रि की पूजा की जाती है। पौराणिक कथाओं के अनुसार देवी के इस रूप की पूजा करने से दुष्टों का विनाश होता है। मां के इस स्वरूप को वीरता और साहस का प्रतीक माना गया है। आचार्य बालकृष्ण मिश्र के मुताबिक दुष्टों का नाश करने के लिए आदि शक्ति ने ये रूप धारण किया था। भक्तों के लिए मां कालरात्रि सदैव शुभ फल देने वाली होती है। इस कारण मां का नाम शुभकारी भी है। ऐसी मान्यता है कि मां कालरात्रि की कृपा से भक्त हमेशा भय मुक्त रहता है। उसे अग्नि भय, जल भय, शत्रु भय, रात्रि भय आदि कभी नहीं होता है। कालरात्रि देवी का शरीर रात के अंधकार की तरह काला है। गले में विद्युत की माला और बाल बिखरे हुए हैं। माँ के चार हाथ हैं, जिसमें से एक हाथ में गंडासा और एक हाथ में वज्र है। इसके अलावा माँ के दो हाथ क्रमशः वर मुद्रा में और अभय मुद्रा में हैं। इनका वाहन गधा है। ये माता गधे की सवारी के साथ नरमुंड की माला पहनती है। हाथ में खप्पर और तलवार लेकर चलती है। काली माता के हाथ में कटा हुआ सिर है, जिससे रक्त टपकता रहता है। भयंकर रूप होते हुए भी माता भक्तों के लिए कल्याणकारी है। कालरात्रि माता को काली और शुभकरी भी कहा जाता है। माँ कालरात्रि की पूजा करने से करियर संबंधी आने वाली दिक्कतें दूर होती हैं। वहीं जिन लोगों को अनावश्यक भय बना रहता हो, उन्हें भी माँ कालरात्रि की पूजा करने से आराम मिलता है। जिन लोगों को आग, जीव जंतु, भूत प्रेत का भय लगता हो, उन्हें माँ कालरात्रि की पूजा जरूर करनी चाहिए। जब दैत्य शुंभ, निशुंभ और रक्त बीज ने तीनों लोकों में हाहाकार मचा रखा था, तब इससे चिंतित होकर सभी देवी देवता शिवजी के पास गए और उनसे रक्षा की प्रार्थना करने लगे। भगवान शिव ने माता पार्वती से राक्षसों का वध कर अपने भक्तों की रक्षा करने को कहा। शिवजी की बात मानकर माता पार्वती ने दुर्गा का रूप धारण किया और शुंभ निशुंभ का वध किया। जब माँ दुर्गा ने दैत्य रक्त बीज को मौत के घाट उतारा तो उसके शरीर से निकले हुए रक्त से लाखों रक्त बीज दैत्य उत्पन्न हो गए। इसे देखकर दुर्गा ने अपने तेज से कालरात्रि को उत्पन्न किया। इसके बाद माँ दुर्गा ने दैत्य रक्त बीज का वध किया और उससे गिरने वाले सारे रक्त को मुंह में भर लिया। इस प्रकार माँ कालरात्रि ने शुंभ निशुंभ और रक्त बीज का वध किया। जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे।